नूडल्स खाना तो हर किसी को बहुत पसंद होता है और अगर रेश्ट्रॉन इस्टाइल नूडल्स घर में बनाएंगे वो भी सिंपल तरीके से कम चीजों में कम तेल में तो खाने और बनाने दोनों का मज़ा दो गुना हो जाएगा तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वेज हकका नूडल्स की बहुत ही आसान और बहुत ही टेश्टी रेसिपी रेश्ट्रॉन इस्टाल बनाएंगे घर में बहुत ही कम चीजों से और अगर आपको ये रेसिपी बनाने के बाद पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे वीडियो के नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए बहुत ही मज़िदार नूडल्स बनाना सुरू करते हैं नूडल्स बनाने के लिए सबसे पहले हम नूडल्स उबाल लेंगे तो उसके लिए मैंने पानी गरम होने के लिए रखा है और मैं हका नूडल्स का इस्तमाल कर रही हूँ और इसे हम 3-4 मिर्ट तक पकने देंगे 3-4 मिर्ट हो गए है चेक कर लेते हैं कि नूडल्स हमारे पके हैं कि नहीं तो हाथों से तोड़ के देख लेते हैं जब आसानी से हाथों से तूड़ जाएंगे तब नूडल्स अच्छे से पक चुके हैं ये हमारा नूडल्स पक चुका है तो हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम छान लेंगे एक इस्टेनर की मदद से हम इसे छान लेंगे हलका सा इसे फैला देते हैं अगर आप नूडल्स को थोड़ी देर बात बनाना चाहते हैं तो इस तरह उबाल कर रख लें और हलका सा लगा दे तब वापस में चिपकेंगे नहीं और नूडल्स खिले खिले बनेगे तो नूडल्स हमारा बॉलो के तब तैयार हो चुका है तो हम सौस तियार कर लेते हैं तो इस तरह से बनाएगे तो बहुत जल्दी आसान हो जाएंगे काम को तो एक बॉल में सारे सौस को मिक्स करके रख लेंगे और जब हम source मसाले को भूनेंगे तब हम तुरनd sauce को डाल देंगे तो tomato ketchup डालके अच्छे से मिक्स कर देंगे तो sauce भी हमारा तयार है तब हम सब्जयों को भून लेते हैं तो एक पैन गरम करेंगे उसमें हम दो तीन चमस तेल डाल देंगे, तेल को अच्छे से गरम हो जाने देंगे, तो तेल हमारा गरम हो चुका है, तब हम इसमें सब्जियां डाल देंगे, तब हम इसमें डाल देंगे, बारी का टीवी लहसुन, लहसुन का इस्तमाल हलका साथ जादा करेंगे, तब ही टेस्ट बीज से कटीवी और एक मेडियम सेच का प्याच लंबे कटे हुए और सब्सक्राइब ब्लाल और हरा किलर और ये गाजा लिया है आप इसमें यलो किलर का भी सिम्ला मिर्श ले सकते हैं अगर आपके पास है तो वह अच्छे से गरम हो चुका है तो अब हम इसमें पहले लहसुन हलके से भून चुके हैं तब हम इसमें सबजियां डाल देंगे तब हम इसमें प्याज और गाजर को डाल देंगे पत्ता गोभी और सिम्लमिश को बाद में डालेंगे प्याज और गाजर को पकने में हलका सा समय लगता है तो पहले इन दोनों को डाल देंगे और एक म लियुँय को प्याज़ और गाज़ को सबजे को सालव को अगे ले और पखते देना है नियुव। हो गए हैं सब्या सोफ्ट हो चुकी है देख सकते हैं इससे ज़्यादा इससे हमें नहीं भुणआ कवद कर देंगे चीक करदो कि कर देते हैं आ कि की काक साव डाल लेका नमक नमक देंगे सवाद के नुछार्य सायल्साब का इस्तवाल हमें सब्सक्र से करना है नमक और काली मेश को अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुछ सेकेंड के लिए भून लेंगे फिर हम इसमें डाल देंगे उबलावा नूडल्स तो नूडल्स को डाल देते हैं और देख सकते हैं आप नूडल्स कितने खिले खिले दिख रहे हैं नूडल्स को हमें हलके हाथों से मिक्स कर देना है सारे वेजिस में ज़्यादा प्रेसर देенных करने नहीं तो नूडल्स टूटने लगेंगे और अच्छे नजी तिखेंगे तो हलके हाथों से अच्छे से सारे से मिक्स कर दिएंगे तो यह देखिए अच्छे से नूडल्स मिक्स हो चुके हैं तो अब हम इसमें डाल देंगे सॉस तो अब जो हमने सॉस को मिक्स करके रखा है बॉल में उसे डाल देंगे अगर आप इस तरह से सारे सॉस को एक बॉल में मिक्स करके रखेंगे तो बहुत सारा टाइम बचेगा नहीं तो अभी ऐसा होता है कि एक बार सोया सॉस डालते हैं फिर ग्रीन चिली सॉस फिर रेट चिली सॉस टमेटो कैचप उसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेश्ट होता है तो जब आप नूडल सुभाल रहे हैं और टाइम बच जाए तो सारे सॉस पर एक बॉल में मिक्स कर लें तो सारे सॉस में कभी जादा स्वर्णक बिर टेस्ट बहुत अच्छा ता है तो सॉस को भी हमें अच्छे से मिक्स कर देना है नूडल्स में, तो ये देखिए सॉस भी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, अब इसे हमें ज्यादा नहीं पकाना है, तुरंद फ्लिम को बन कर देना है और इसे हम सब कर लेंगे, और देख सकते हैं आप कितना बढ़ी हां क्यार हुआ है तिसे हम एक प्लेट में गरम गरम सफ कर लेंगे तो जाए फटाफट इस वेज नूडल्स को जरूर बना के ट्राइक कीजिए आपको यह नूडल्स बहुत पसंद आने वाली है और बनाने के बाद अगर यह आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर की कीजिएगा बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे वीडियो के नौटिफिक्सन जाय से मैं वीडियो टालू वैसे आपको तुरंत मिल जाए